हाँ जैइन जैवारत सर्थ मैं यूसुफ बचकाना बात करूँ तो भाई बतानी की बात यह थी कि असलीव देजभग डॉन को ने एक मुसल्मानों के देजद्रोईयों को मारा कितने और बहुत से डूमरी के मुसल्मान नाकपड़ा के मुसल्मान मेरे को एंटी रिलिजिस ब मुसल्मान को मारने से पूरी शेर मार्किट की माँ भेने को गई इंसानियत के तौर से और डिपार्टमेंट के और मीडिया के तौर से देखा जाए और सारे पुरुफ देखा जाए तो असली डॉन मुंबई का बनने के लाइक कौन था और बनारा किसको जा रहा है आज से मैं आपको आने वाले कुछ तेनों के लिए एक ऐसे सक्स के साथ बेलवाओंगा उसकी आवास सुनाओंगा उसकी कुछ खाश तस्वीरें जो कहीं भी अवेलबल नहीं हैं जो उसने खुद मुझे किसी तरीके से भेजी हैं वो तस्वीरें भी आपको दिखाऊंगा और बहुत बड़े बड़े कुलासे, इतने बड़े कुलासे जिन में से शायद कुछ मैने भी नहीं सुने थे, जैसे जितेंद्र दहबोल करके माल्डर की पूरी कहानी कैसे उसको मुन्ना जिंग्रा और सादे कालिया ने मारा, और उसको मारने के लिए ये सक्ष भी लेकिन इनके मारने के पहले वो काम दूसरे लोग करके चले गए, वो पूरी कहानी क्या थी, जिंद्रा दहबोल कर, जो अरुन गबली ने एक प्लिटिकल विंग्ग बनाया था, अखल भारतियत सेना, उसका फाउंडर प्रेजिडेंट था, और जिसकी वो पार्टी बनाना और अरुन गबली की शिव सेना को गवारा नहीं था, इस आडियो में उस हक्ष ने बहुत बड़े बड़े खलाते किया हैं, कहां तक सही हैं, कहां तक गलत हैं, यह जवाब तो वही लोग दे सकते हैं, जिनके नाम उतने लिये हैं, लेकन अनफर्टिनेटली वो लोग आप इस दुनिया में नहीं हैं, नहीं तो मैं उनसे कनफर्म कर लेता, लेकन जैसे कहते हैं कि जो आडियन्स होती है, वियूर्चिप होती है, या सरोते होते हैं, लिसनर्स होते हैं, वो सबसे बड़े जज़ होते हैं, तो मैं इस पूरे कर्मकान पे कोई अपनी राय नहीं दू रही थी उसकी क्या वजा थी इसी तरह महेच भट के उपर जो अटैक किये गए उनका क्या कारण था मुरानी की उपर जो अटैक हुआ उसके पीछे क्या कारण था उसका ये कहना कि ये सब लोग मुरानी के साथ मिले हुए थे जो मुरानी की आमदन का एक हिस्सा आयासाई को जाता था और हमारी अजेंसी उस बात के खिलाब थी इसलिए उसका बदला लेने के लिए ये काम इस सक्ष के मताबक उन्होंने किया उसी तरह सबसे बड़ा खुलासा जो उसादमी ने किया है वो ये है कि उनके चलते हुए उस समय पे कितने काड़ हुए और जो 93 के बलास के जो चोटा राजन ने उस बलास के एख्यूज को मारने का एक लंबी दौड लगाई थी उस में से 33 लोगों को मारने में इस सक्ष का भी हाथ था इस सक्ष का कहना है कि उसके उपर total 41 मर्डर के केस चल रहे थे चल रहे हैं उन में से तेती मार्डर सिर्फ उन लोगों के है जो मौंबलात से जुड़े हुए थे जैसे सलीम कुरला, माजिद खान, हनीब करावाला या इस कितम के और लोग जो थे उन सब की फृरिष्ट, उन सब के नाम और उन सब को कैसे मारा गया, क्यों मारा गया यह साक्ष खुद बताता है, बहुत सारे खुलासे हैं और यह जो इसकी बात की तरकवार्ड करने का जो सेलसला था, वो तकरीमन दो हजार सतारा के करीब चला था, यह आदमी बैगलावर से एक केस की तारीक को भुगतने के लिए मंबई की कराइम ब्रांक इसको मेंगलावर से ट्रांजिट वारंट पे लेके आई थी, और मंबई के सैशन कोट में, श्याद प्रवंजा नंबर जाद प्रवंजा नंबर कोट का था, वहाँ पे इसको पेश किया गया था, एक पेशी के दौर तो वहाँ पे मेरी इसके साथ मुलाकात हुई, इसकी मर्जी के साथ मैंने कुछ बड़े तरीके से एक हिडन माइक से कुछ रिकॉर्डिंग की और वो सिलसला चलता रहा, उसकी कुछ जो क्लैरिफिकेशन दोर चाहिए थी, उसके लिए मैं मैसेज इसके आदमी को भेजता जो इसका कामकाई देखता है, इसके वकील के साथ भी राफ्ता रखता है, तो ओवर दा येर्स पिछले चार एक सालों में जो मैंने कुछ रिकॉर्डिंग की थी, उन में से कुछ मेरे से कही मिस्ट प्लेस हो गई, तो इतने साल मेरे को मिली नहीं, अभी जैसे एक वीडिय वाले घर में चदीगर से, पंजाब से, तो मैंने वो परानी रिकॉर्डिंग डूडने की कोशिच की, उन में से एक पेंट ड्राइब मुझे मिल गई, उसमें से काफी सारी रिकॉर्डिंग मुझे मिल गई, लेकन बाकी अभी तक नहीं मिली हैं, तो उसके लिए मैं दिख पिर कभी बाबे जाओंगा तो डूडूँगा, या पिर इस सक्स से एक पर बात करने का मौका बनाओंगा किसी तरह, और जो सीरी जो पूरी जो एक किताब पूरी उसमें लिखी जा सकती है, शायद उसको कंप्लीट करने का मिरा एक जो काम है वो पूरा हो जाएगा, अब कि जो सक्स कौन है, उसका नाम है यूसफ बच का नाम, कुछ तिर पहले उसके उपर मैंने एक एपिसोन किया था, उसके बाद उसके जो पंटर लोग हैं, जो उसके खास लोग हैं, उनके मुझे पोनाने शुरू हुए, आपकी उस कहानी में ये कमी रहेगी, वो को ऐसा हो गया, वैसा हो गया, तो आप पूरी कहानी बताईए, तो मैंने का भीया, जब तक मेरा राप्ता नहीं होती, तो मैं कैसे बनाऊं, तो उन लोगों ने कुछ जो मेरे सवाल थे, जो मैंने सवाल रिकार्ड करके बहजे थे उनको, उनके जवाब उन्हों ने अपनी तरीके से लेके मुझे बहजे हैं, लेकन ये आवाज जो भी आज आप सुन रहे हो, ये आवाज किसी और की नहीं, ये उसी यूसर बचकाना की है, जिसकी मैं आप से बात कर रहा हूं, और वो अपनी जिन्दगी के सारे किसे खुद सना रहा है, कल बरतों दो दो दिन और आने वाले दिनों में, उसकी बच्चपन से लेके उसकी कुद की बताई हुई कहानी जो मैंने 2017 में रिकॉर्ड की थी, वो कहानी भी आपको सुनाओंगा, कैसे वो कहां पैदा हुआ, कैसे बढ़ा हुआ, कैसे क्राइम के फिल्म में आया, पहला गुना कैसे किया, ये बगारा बगारा पूरी लबी चोड़ी कहानी, और आखर में मैं आपको बता दू, कि उस सक्ष के दिल में, आज भी डौन नमबर वन बनने की एक आग लगी हुई है, एक उसका मिशन आज भी है, और उसको प्राप्त करने के लिए, वो क्या करना चाहता है, वो भी उसने आज की इस वीडिय पूरी वीडियो में कहा है, तो सुनियें ध्यान से आज की वीडियो, कल आपको और किते कहानिया लेके फिराद होंगे आपके साथ, यह पूरी वीडियो आप सुनना और देखना, इसमें हो सकता है कि कुछ मुझे भी लगाए, एक दो जगा पे कुछ तारीख की या साल की हो जाता है कई बार, परानी बातें हैं कई बार, वो एक घटना उन्नी सो बंद में की थी, उसने गलती से उन्नी सो एकान में कह दिया है, तो इस किसम की और भी एक तो बाते होगी, लेकिन ओवराल काफी एक जैन्वन उसका एक उसका जो ब्यान है, एक जैन्वन किसम से उस वाखिल भारती सेना का जो प्रेसिदेंट था जिसने अरुन गाउनली ने बनाया था जिसे अंदर दाबुल कर जिसको ये मिलन सब्वे पर सांतर विले पारले से वह सब्वे पर मार दिये दे वो वह स्टोरी भी क्या थी मालूम है आपको साधिक काली सुनो सुनो खार का एडू को तो पच्छन्त होएंगे नेनी एडू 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 एडा गुपन ने एडा गुपन अल्लाग वो उस्टेम का एडी सेवन का या बी की बाद दो एडू थे एक खार का एडू था एक मीरा रूट का एडू था एक एडू सुना जादा पहनता था और एक युडिव खार जुपन पट्टी में रहता था वो एडू अकिर वारति सेना की जब शाका ही खुली जा रही थी तब ही मैं और एडू जिते अंदर दाबू करके घरते गए बैटे बात किये शाका करने की मेरे को छोटा राजिन ने भीजा था कि उसकी विकेड गिराने किये तो सर्वे करने के लिए गया था मैं पूरी ल था में अब खुद गया था उसके घर में अज भी मिलको याद्यू से घृटे पाहरा हूं मैं आपको तो उसने क्या बोला कि युसुप आज एक बार और सर्वे कर ले तू नौ रातरी का टाइम था वो दिन भी पता रहा हूं है चेक कर लेना अब अब मैं उदर खड़ा हूं वापस दूसरे दिन की बात एक उसके घर में गया चाही पिया एक दिन पहले जिते अंदर दाबुल क करके चाही पिया उसके बच्चे के साथ में खेला वो टावल नहारा सा टावल में बाहर आया फिर हम लोग बात बात करके हम लोग उतर के आ गए पूरा गाड़ी वाड़ी सिट्वेशन लुकेशन सब देख लिए समझे दूसरे दिन परवेज़ ने बुले कि आज एक दिन और देख ले कल कर लेता है काम तो जिसे नम लोग नेक्स दे मैं और बाला सुनाओने उसका लुकेशन कितने बजे आता है टाइमिंग देखने के लिए सुबह नौ बजे खड़ेते मिलन सब्वे पे इधर विले पार्ले में यह आया अपनी गाड़ी का फ्रेम बनवा रहता तो मेरी नजर पढ़ती है मुन्ना जिंगाडा के उपर मुन्ना से कभी बात होईगी तो बात कर ले ना गयार वो दाबुल के केस में यूसुब भी ठोकने के लिए खड़ाता और तुम लोग भी खड़ेते हैं वो क्या माजर है कि तो खड़ी कंपणिय हम लोग रागन कंपणिय और सब बच्पन के दोस्तों साधिक को साधिक कालिय को पहली बार चौपर मैंने हाथ में दिया कि पहला उसकी जिन्दगी की स्टेपिंग मेरे वज़े से किया समते है साधिक कालिये ने अब मैं उदर इसका बाला सोना उन नौदिन का वो चपल भी नी पहन सकता है लैजर की कोई चीज नी पहन सकता था तुम्झे और दूद की चाई भी नी पी रहाता था तो हम लोग वड़ा पाउ की आड़ी पे खड़े हुए तो उसमें बुला कि मैं खाली चाई पीऊगा तो मैं वड़ा पाउ खाया सुबह और चाई पी रहा था मैं तो इतने में एक मरून कलर की बाइक आती है एक आदमी चेश्मा उतारता है रैबन का अपने जेब में लगता और बैटे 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 बाई की सेंट पर लेता है संजिए और मेरे को देखके मुस्कुराता है और मुस्कुरा के सीधा फाइरिंग और वो आदमी था साथिकालिया यह पाइरिंग कर रहा था टभी में महा के आख नहीं मुझादा नोकता उनलोगत और बाला भागी लिए तो यह बला अपने सब सालेयी सब्सक्राइब उस तेंप पर साधिक कालिया को कोई नहीं पचानता था कि यह जितने मडर हो रहे हैं साधिक कालिया कर रहा है तब शर्मा साथ को मेने बताए कि साधिक कालिया और मुन्ना जिबाला रहे हैं यह कांड किये है तब जाके साधिक कालिया का बड़ा राजा के ना आपके बढ़कर को मारने की जो यह थी जितनी जाब तो जो अकिलभारती सेना का प्रेसिज्डेंट था तो तब उसको मारने का मकसद श्री बाला साथ ठाकरे का था और बाला साथ ठाकरे ने अंडर वर्ल्ड में ये सुपारी भूमाई थे दाउत को, मतलब दाउत तो नहीं बात करता है, शकील को, छोटा राजन को और अश्मिन नाइक को, कि कोई भी इसको मारो और तीन कड़ों को मिरसे लेके जा, ये मेरी आँखों देखी बात, ये मेरी आँखों सुनी, कानों सुनी बाते हैं, अभी ये बात का भी खुला सा कर दिया, अब इन लोग बिताते अबू सालिम डौन है, अबू सालिम ये है, माया भाई चलो, माया भाई, जी, हाकिकत में भाई, हाकिकत में देखा जाए, तो आज की जनरेशन में, छोटा रागयां, दाओ दिबराहिम, हरुन कवली, अमर नैक, अश्विन नैक के बाद में, जब सेकंड जनरेशन में डौन की गिंती में आती है, तो डीके राओ भी कोई डौन नहीं है, डीके राओ को भी आगे बढ़ाने वाला मैं, समझे ना, हाँ, जी, समझे ना, तो ये सब चीजों में इतने बड़े-बड़े मडर करने के बाद में, उस टेम पे नहीं जनरेशन, दाओ जोटा राजिन के बाद में कोई डौन बनने का हक रखता था, तो सिर्फ दो आदमी रखते हैं, सि या तो एक बालू डौकरे डौन बनने का हक रखता था, या तो फिर मैं डौन बनने का हक रखता था, नंबर वन डौन बनने का, समझे, लेकिन इतने बड़े उसमें, टॉप 10 डौन के अंदर, सब हजवे लोग का नाम आ रहा है, जिन लोगोने किसी को लापा नहीं मारे, लेकिन बालू डौकरे का और मेरा नाम तो कितर है नहीं डौन की किंती में, क्यों? और सबसे जादा मैंने जो किया, वो डौन तो बनने का नहीं था मेरे को छोड़ो, मैं मेरे देश की महबत में जो काम करने का था, मेरी देश की महबत में किया मैंने, समझे, जिसे के मैंने आपको बताया जिसे मैंने आपको बताया कि में मदर करनी जा और नाइंटी त्री ब्लास वाले एक्यूस का माजीत खान का अक्बर लाला का और मैं इंतजार करता था नाक पड़ा पक्या का 200 रुपर लेके टिकेट भड़ा लेके जाके मदर करके आता था मैं और आके राइस प्लेट खाता था पैसे की लाला सुथी नहीं मेरे को जी समझे आका एक्चुली देखा जाए तो वो मुमेंट पे पैसे की जो बात आई ना तो छोता राजन को खुद को नहीं मालूम था कि यूसुद तक के पैसे पहुच रहे हैं पैसे बीच में कौन खा जा रहा था पर wherever shitty ्ेर का जिस ने चुका कलिया ये सदिश कल निया सर्वतीちょफीश का कानेद जय संब्यये की या अशोग जावने अशोग जावने और स्थिछ का-लिया ये सब धायाश्रती का छोक्री लोग देखा है तो यह सब चीज आज इसको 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 सदुषकानिया को रिवेंज लिया गया इसको दिने शटिको मार्के पारला एंदर नादा कृष्णा होटल वाले को तब इनके पास विपेंड भी नहीं करते थे विपेंड मैंने भेजा जैल के अंदर से अतर और जेल के अंदर से कि जा यह मैं इधर से वीपन उठा और जाके ठोक उसको तो डीके क्या अक्षानपती क्या डीके चला गया तावा बोले इस उतु हैंडल कर लेना और मैंने वह हैंडल मर्डर करके मैंने हैं रिविंज लिया मैंने लेकिन वह मडर में मेरा नाम किदर भी नहीं क्यों है तो यह गोल मा लईता एक्चुली क्या था अभी अभी अब अब जी जी नाइन्टी सेवन से नाइन्टी नाइन तक कि नाइन्टी सिक्स्ट देन कर नैंटी सिक्स में तो फाइरिंग ये वगेरा हुई नाइन इस सैबन में मोन कोटियं के हम लोग में बैंगलोर में मरें सम्झेته मैं खुद भार अ कूकर मैं रोहीट रवीर बालू, बंटी, सब तेर, पुरी टीम थी, नन्नू और मुन्ना, उसका भाई, सब लोग पुरी टीम थी हमारे, समया, पाथ पूरा, हाँ, बंटी, पांडे, सब अम लोग की टीम थी और उनलोग मेरे ही घर में रुके थे इनलोग, athelik, वांटी, सब लोग मेर, और उनकी वाइफ, संंगीता भावी, और इसकी रवी की वाइफ, और रवी के बच्चे तो मेरी गोट में भे खहेले हुए, और मेरे बच्चे लोग इनलोग की खोट में खहले हुए, 2 है कि समझें मेरी बेटी समझे रभी कीगोट में खेलिये दो भी दो दोने पछोग में खेलिये में मतलब हम लोग। कर बच्छपन के दो स्लोग तई हम लोग कुछ को खोफिज चेर स्रावाओं से मुसलमान में को एंटिग एंटीहजियिस बोलते हैं गैंस्टर कि म ''मुसलमान कोई'' मारता है sonja s declare डॉफ स्रावाओं यूपेजे निपेगके लेकिन हाकिकत देखा जाए तो मैं एक मुसलमान होके दाउट का पूरा फाउंदीचन इलाके रख दिया मनिश लाला को मारा स्वेव रिजवी को मारा समझे इसमें इस दाउट को अब्जोर रुपएगा को नुकसान हुआ मनिश लाला को मारने से पूरी शेर मार्किट की मा भेनेगों गई तो इनसानीयत के तो सरसे और डिपाघ्मेंट के और मीडिया के तौर से देखा जाए और सारे पुरुप देखा जाय तो असली डॉन मुंबई का बनने के लाइक है और बना राकिस को जा रहा है इसके लिए मैं आज भी चुपने बढ़ा हूँ अगर बकराईद तक के मैं नहीं छुटा तंगी तो मैं भी आपको फ्यूचर में आपको बता रहा हूं समझें कि फिर बंबाई घर्म करूंगा बैंगलोर घर्म करूंगा मैसूर गरं करूंगा और हुबली धाड़वर गरं करूंगा इस दोरान बकराईद बकराईद से लेकर समय अक्टूबर तक के 10 माटर वहेंगे बभी से बहुषमानी आपको लिख देरा अगर अगर ते अधर तो जाए मोइड़ की का स्वाल के रखे और नहीं होती यह आप को पता रहा हूं मैं क्यूं मुलून है जब बात आती है ना बात आती है in की तो चाए वो चाए वो मीडिया का रिपोर्टर रहे जब बात इमेज कि और सिन्यरीटी के आती है तो आदमी के जजवात में आदमी अपने जजवात में आकर बोलता है यह उदा को मेरा था यह उदा दूसरे को क्यों मिला मीडिया दुसरे को क्यों हीरो बना रही है जबकि में हीरो तो मैं हूँ कर फाटया पटल जितने भी बड़ी वीकेट हैं गिरिये उस टैंब पे एक सब्सक्राइब सबस्क्राइब समझें और द्यवास को छोड़के आरे बड़ी वीकेटों में में हूँ